Royal Enfield 650 Scrambler काफी टाइम से ये न्यूज मार्किट में फ्लोट हो रहे हैं कि Royal Enfield की तरफ से 650 Scrambler launch होने वाली है हेलो राइडर्स मेरा नाम है रोहित एंड वल्कम टूरिच इंडिया आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Royal Enfield Scrambler 650 के बारे में ये हम सभी लोग जानते हैं कि दीरे दीरे ये 650 CC का इंजन Royal Enfield की सभी मोटरसाइकल में आने लगेगा जैसे की हिमालियन है और क्लासिक या फिर आप कह सकते हैं थंडर बड़ तो सभी तरह की मोटरसाइकल Royal Enfield की तरफ से आपको 650 CC के इंजन के साथ मिलेंगी जी हाँ बिलकुल आपने वीडियो को टाइटल सही पड़ा है Royal Enfield 650 Scrambler अवेलेबल है Royal Enfield के ओफिशल शोरूम में डीलर्शिप में सेल के लिए Royal Enfield Interceptor 650 एक ऐसी मोटरसाइकल है जो कि किसी भी मोडिफायर के लिए या फिर जो कस्टम बिल्ड करते हैं more cycle को उनके लिए एक perfect design है या फिर perfect एक blank paper है कि आप उसके ओपर अपनी imagination को दिखा सकते हैं बहुत ही मजबूत चेसी आपको इसमें मिलती है और बहुत ज़ादा रिफाइंड इंजन आपको इसमें देखने को मिलता है। Royal Enfield Interceptor 650 को बहुत ही आसानी से एक Scrambler Motorcycle में modify किया जा सकता है। International Market में Royal Enfield 650 Twins ने Custom Motorcycle Makers को एक affordable option दिया है। इससे पहले Custom Motorcycle Makers के पास या फिर customization करने वालों के पास Harley Davidson या फिर Triumph जैसी motorcycle का option हुआ करता था क्योंकि उनकी chassis और engine बहुत ही ज़ादा मजबूत और refine होते थे। लेकिन Interceptor 650 और Continental GT 650 आने के बाद इस motorcycle को सभी लोग customize करने लगे हैं अपनी पसंद के हिसाब से। Lavita एक country है Eastern Europe में और यहाँ पर एक Royal Enfield की dealership है जिसका नाम है Moto Classic House ये dealership Royal Enfield Interceptor 650 को customize करके एक scrambler motorcycle बना कर sale कर रही है Moto Classic House ने सिर्फ और सिर्फ 10 motorcycle को scrambler में बदला है इसका नाम रखा गया है Interceptor MCH Scrambler Scrambler एक motorcycle होती है जिसमें की off-road capability और touring capability दोनों होती हैं ग्राउंड clearance थोड़ा सा ज़ादा हो जाता है और tires आपको knobby या फिर chunky tires जिनको बोलते हैं बड़े और wide tires आपको देखने को मिलते हैं ताकि वो off-road में अच्छा perform कर पाएं तो चलिए बात करते हैं कुछ upgrades के बारे में कि क्या-क्या upgrade किये हैं Moto Classic House ने Interceptor MCH Scrambler में सबसे पहले जो नजर आता है वो हैं इसके beefy knobby tires जो की आपको मदद करेंगे off-roading के लिए Moto Classic House ने इसका ECU भी remap किया है लेकिन ECU remap करने के बाद इसके जो numbers हैं मतलब की power और torque figure जो हैं उसमें कोई भी change नहीं नजर आता है आपको लेकिन उमीद है कि जब real life में आप इसको चलाएंगे तो इसमें आपको फर्क जरूर नजर आएगा luggage rack आप इसमें देख सकते हैं और rear fender जो है मतलब की mudguard उसको काट कर चोटा कर दिया गया है custom accessories के अलावा कुछ stock accessories भी आपको इस motorcycle में देखने को मिलेंगी जैसे की royal and field का जो genuine original accessories आती है bash plate आपको इसमें देखने को मिलेगी motor classic house ने इसमें लगाया है jar scrambler exhaust जो की इसके scrambler look को complete करता है इसके बिना ये motorcycle scrambler किसी भी तरह से नहीं लग सकती थी jar scrambler exhaust का जो weight है complete system का जो weight है वो है 12 kg जो की बहुत कम है royal and field के stock exhaust system से तो यहां पर ये वाला exhaust system लगाने के बाद weight भी इस motorcycle का बहुत कम हो जाता है stock interceptor के अगर बात की जाए तो ये motorcycle आपको मिलती है 648 cc के air oil cooled engine के साथ और ये engine produce करता है 47 bhp की power और 52 newton meter का torque ECU remap होने के बाद आपको इसमें कोई भी change paper पर नहीं नज़र आ रहा है लेकिन इसकी rideability या फिर जब आप इसको चलाएंगे इसके experience में आपको definitely फर्क नज़र आएगा दिखने में ये motorcycle बहुत ही खूबसूरत लग रही है उमीद है कि Royal Enfield officially इंडिया में भी इस तरह की motorcycle जल्दी से जल्दी लेकर आए 650 engine के साथ अगर ये motorcycle आप इंडिया में देखना चाहते हैं तो comment box में लिखिए Royal Enfield Scrambler 650 अगर ये वीडियो आपको पसंद आए तो इस वीडियो को like करना मत भूलिएगा ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए Rich India Moto को subscribe कीजिए अगर आप Royal Enfield Scrambler 650 के बारे में detail में पढ़ना चाहते हैं तो description में दिये link पर आप click कर सकते हैं आज की वीडियो में बस इतना ही Thank you for watching झाल